नमस्ते दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Examरूम में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए दोस्तों, आज का वीडियो आप सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में ma2ndyearhistory के देखिए previous year question paper के 100 के 100 क्वेश्चन को और उनके आंसर को देखिए इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जो कि आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा। देखिए इसमें जो पेपर है ये आपका देखिए इसमें पेपर कोड की अगर मैं बात करूँ तो जी चार सौ इकतालीस देखिए इसका पेपर कोड है, अरे हिस्ट्री का पेपर है और ये ma2nd year का देखिए question paper है, जिसमें देखिए आपको टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये जो पेपर है देखिए 2 घंटे का समय इसमें आपको पूरा मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने ये वीडियो और डायरेक्ट अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चनों के ऊपर। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन जैसे कि देखिए आप स्क्रीन पर देख रहे हो तो इसमें लिखा हुआ है कि खानजादा बेगम कौन थी। तो खानजादा बेगम जो थी वो बाबर की बहन थी। तो ऑप्शन नंबर 20 का देखिए सही आंसर हो जाएगा। और सेकंड क्वेश्चन देखिए इसमें पूछा गया था कि निम्न में से कौन कारनामा अस्करी की माँ थी। तो कौन थी? तो गुलरुख बेगम, इसका बी ऑप्शन देखिए इसका सही हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन में देखिए इसमें पूछा गया था कि बाबर की मृत्यु के उपरांत वजीर निजामुद्दीन राजगद्दी पर बैठाना चाहता था। तो किसको बैठाना चाहता, चाहता था? तो मेहंदी ख्वाजा को देखिए बैठाना चाहता था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। चौथे क्वेश्चन में देखिए इसमें पूछा गया था कि हुमायूं द्वारा दोहरिया के युद्ध में निम्न में से कौन पराजित हुआ था। तो कौन पराजित हुआ था? तो महमूद लोदी देखिए इसमें पराजित हुआ था। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा। पांचवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि हुमायूं के युद्धों का सही क्रम क्या है। तो सही क्रम देखिए मैं बताना था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। सबसे पहले देखिए कालिंजर पर आक्रमण किया था, उसके बाद आपका धोरिया का युद्ध हुआ था, उसके बाद देखिए बहादुर शाह से संघर्ष हुआ था और लास्ट में देखिए चौसा का युद्ध हुआ था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। छठे क्वेश्चन में देखें, छठे क्वेश्चन में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध हुमायूं व शेरशाह के मध्य निर्णायक सिद्ध हुआ था। तो बिलग्राम का युद्ध यहाँ पर निर्णायक सिद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा। सातवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि रानी कर्णावती राजमाता थी, तो ये मेवाड़ की राजमाता थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आठवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि निम्न में से किसने चौसा के युद्ध के दौरान हुमायूं की जान बचाई थी और उसकी सहायता की थी। तो निजाम यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Ninth question में इसमें पूछा गया था कि हमीदा बानो किसकी पुत्री थी। तो ये किसकी पुत्री थी? तो मीर अली अकबर जानी की ये देखिए पुत्री थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। दसवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि निम्न में से किस मुगल बादशाह ने नूरुद्दीन मोहम्मद की उपाधि ग्रहण करी थी। तो नूरुद्दीन मोहम्मद की उपाधि किसने ग्रहण की थी? तो एक ग्रहण की थी आपका सलीम ने। तो ऑप्शन नंबर 20 का सही आंसर हो जाएगा। ग्यारहवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा सिख गुरुद्वारा पाकिस्तान में नहीं है। देखिए पाकिस्तान में नहीं है पूछा गया है, तो gurdwara Rakabganj, option number D इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए इस बार तो पूछा गया था आपका नहीं है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में आपसे ये पूछा, पूछा जाए कि कौन सा गुरुद्वारा पाकिस्तान में स्थित है। तो ए, बी और सी ये देखिए पाकिस्तान में स्थित है और डी पाकिस्तान में स्थित नहीं है। बारहवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक संत गोस्वामी तुलसी द्वारा तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है। तो आप सभी जानते हैं कि रामायण नहीं है, बाकी गीतावली, पार्वती मंगल और जानकी मंगल ये जो है तुलसीदास द्वारा रचित पुस्तक ही है। और हो सकता है देखिए इसका भी देखिए अभी पूछा गया कि नहीं है, इस बार हो सकता है पूछा जाए कि कौन सी पुस्तक गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित है। तो गीतावली, पार्वती मंगल और जानकी मंगल तीनों द्वारा तुलसीदास द्वारा रचित हैं। छः तेरहवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन औरंगजेब की पुत्री थी? तो औरंगजेब की पुत्री कौन थी? तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टीन क्वेश्चन में देखिए, फोर्टीन क्वेश्चन में पूछा गया है कि जहांगीर ने नूरजहां से कब विवाह किया? तो कब किया था? तो 1611 में देखिए विवाह किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए इससे पहले मैंने एम ए सेकेंड ईयर का टूरिज्म इन इंडिया जो question paper आपसे पूछा गया था उसके सौ के सौ क्वेश्चन आंसर मैंने आपको बताया। यदि अभी तक वो आप वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप हमारे youtube channel पर जाकर, Examरूम पर जाकर उस वीडियो को भी आप जरूर देख लीजिएगा। देखिए जो भी आपके चार से पाँच आपके जो पेपर होने वाले हैं उनके सभी के पेपर जो आपके लास्ट टाइम हुए थे उन सभी के देखिए क्वेश्चन आंसर में इसी youtube channel Examरूम पर आपके सभी question paper को सोल्व कराने वाला हूँ। एक पेपर मैं सोल्व करा चुका हूँ टूरिज्म इन इंडिया का, अरे दूसरा पेपर उसके बाद में तीसरा, चौथा और पांचवा पेपर भी देखिए अपलोड कर दूंगा आपके एग्जाम से पहले। पंद्रह क्वेश्चन में पूछा गया था तो मुगल काल में सबसे भीषण अकाल कब पड़ा? तो कब पड़ा था? तो 1630 से लेकर 1632 तक। सोलह क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो सोलह क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि कोहिनूर हीरा एक खान से मिला था जो स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? तो गोलकुंडा में देखिए स्थित है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। सत्रह क्वेश्चन में पूछा गया था कि मुगल काल में निम्नलिखित में से कौन सा मुस्लिम संप्रदाय बहुसंख्यक था? तो यहाँ पर सी ऑप्शन देखिए इसका सही होने वाला है, सुन्नी। फोर्टीन क्वेश्चन, एटीन क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर पूछा गया था कि अकबर के दरबार में निम्न में से कौन विद्वान जो आमंत्रित नहीं किया गया था? तो कौन नहीं किया गया था? तो आचार्य तुलसी को आमंत्रित नहीं किया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उन्नीसवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि मुगल काल में जो धर्म का अध्ययन करता था उसे कौन सी उपाधि या फिर डिग्री दी जाती थी? तो आलिम देखिए डिग्री दी जाती थी। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। बीसवा इसमें पूछा गया था कि निम्नलिखित में किस हिंदी कवि को शाहजहां द्वारा संरक्षण दिया गया था? तो सुंदर कवरिया को देखकर संरक्षण दिया गया था, ऑप्शन नंबर डी। इक्कीसवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि मुगल काल में बंगाल प्रांत निम्नलिखित में से किस उत्पाद के लिए विशेष रूप से जाना जाता था? तो यहाँ पर देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा चीनी के लिए जगह जाना जाता था, ऑप्शन नंबर ए। बाईसवां क्वेश्चन है, तंबाकू की खेती 1605 ईस्वी में भारत में किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो आप सभी जानते होंगे इसका तो आंसर तो पुर्तगालियों द्वारा जो है वो प्रारंभ की गई थी। कब की गई थी? 1605 में। तेईसवें क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्न में से कौन मुस्लिम कानून की विस्तृत व्याख्या के लिए उत्तरदायी था? तो कौन था उत्तरदायी? तो मुफ्ती देखिए इसके लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा।
चौबीसवें में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन टोडरमल का बंदोबस्त के रूप में जाना जाता था? तो जब्ती देखे को जब्ती को देखे जाना जाता था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होने वाला है। देखिए ये जो मैं आपको आंसर बता रहा हूँ ना, ये यूनिवर्सिटी द्वारा जो आंसर की जारी की गई थी उसी के आधार पर मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। यदि आपका कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि किसी का आंसर जो है गलत दिया गया है तो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी यूनिवर्सिटी ने जो आंसर की जारी की थी उसी के अनुसार मैं आपको ये आंसर बता रहा हूँ। पच्चीसवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि अमल गुलजार क्या था? तो क्या था? तो राज राजस्व संग्रहकर्ता था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। छब्बीसवें क्वेश्चन में कि शिवाजी ने सरकारी तकनीकी शब्दावली का एक शब्दकोश तैयार कराया था जिसका नाम था, तो क्या था? तो राज व्यवहार कोश इसका नाम था। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवें में पूछा गया था कि औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठों का नेतृत्व किसके हाथ में था? तो किसके हाथ में था? तो ताराबाई के हाथ में था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो सत्रह सौ सात में हुई थी, इसे भी ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अट्ठाईसवां कि अकबर ने अपनी राजधानी का नाम फतेहपुर किस विजय के बाद रखा? तो ये देखिए गुजरात विजय के बाद यहाँ पर अकबर ने अपना नाम फतेहपुर, जिसे विजय का शहर के नाम से भी जाना जाता था, रखा था। उनतीसवां क्वेश्चन में पूछा गया था चांद बीबी किसकी बहन थी? तो ये बुरहान निजाम शाह की देखिए बहन थी। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। और तीसवें में देखिए पूछा गया था निम्न में से कौन सा बीजापुर का सुल्तान अबला बाबा के नाम से भी जाना जाता था? तो कौन जाना जाता था? तो इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को देखिए अबला बाबा के नाम से भी जाना जाता था। इकतीसवें क्वेश्चन में पूछा गया कि निम्न में से किस मुगल बादशाह के शासनकाल में वकील के दफ्तर को प्रमुखता मिली? तो किसके मुगल काल में? देखिए अकबर के यहाँ पर देखिए आप मुगल काल में ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। बत्तीसवें में पूछा गया है कि मनसबदारी प्रथा का प्रारंभ किसके समय में माना जा सकता है? तो चंगेज खां इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तैंतीसवें में देखिए तो पाँच सौ से लेकर पच्चीस सौ की श्रेणी वाली व्यक्तियों को किस रूप में जाना जाता था? तो अमीर के देखिए रूप में देखिए जाना जाता था, ऑप्शन नंबर बी। और चौंतीस में पूछा गया है कि किसने उमरा द्वारा रखे जाने वाले सवारों की संख्या में काफ़ी कमी कर दी थी? तो किसने कमी की थी? तो शाहजहां ने देखिए कमी कर दी थी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होने वाला है। देखिए इस सौ के सौ क्वेश्चन को यदि आप देख लेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि कम से कम बीस बाईस क्वेश्चन जो है ना आपको रिपीट हुए भी मिल सकते हैं। देखिए क्वेश्चन का लेवल कुछ यही होता है, उसमें तक इस पेपर में पूछा गया है कि कौन सा नहीं था, हो सकता है अगली बार आपसे ये पूछ लिया जाए कि कौन सा है, है या फिर नहीं है। तो इसी तरह के देखिए क्वेश्चन को घुमा फिरा कर देखिए आपको तोड़ मोड़ कर देखिए सौ क्वेश्चन तैयार किए जाते हैं, कोई अलग से देखिए क्वेश्चन यहाँ पर नहीं कराए जाते हैं। तो बस आपको एक बार इन सौ क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लेंगे तो आपको माइंड में ही सेट हो जाएगा कि किस तरह का देखिए पैटर्न यहाँ पर चल रहा है, किस तरह के क्वेश्चन आपसे आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पैंतीसवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया है कि निम्न में से मुगल सेना की कौन सी शाखा का भुगतान पूरी तरह राज्य द्वारा किया जाता था? तो पैदल सेना जो थी तो उसका जो भुगतान है पूरे द्वारा देखिए राज्य के द्वारा ही किया जाता था। छत्तीसवें क्वेश्चन में देखिए पूछा गया था कि किस फ्रांसीसी यात्री ने शाहजहां के शासनकाल में विस्तृत विवरण छोड़ा था? तो किसने छोड़ा था? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। सैंतीसवें में देखिए, सैंतीसवें में पूछा गया है कि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुर्ज ए जहांगीरी सत्रह वर्षों तक लिखी, किंतु बाद में इसे किसके द्वारा जारी रखा गया? तो किसके द्वारा जारी किया गया था? तो ऑप्शन नंबर डी देखिए ए और सी, यानी कि मुताबिद खान और आपका मोहम्मद हादी के द्वारा देखिए इसे आगे की तरफ़ जारी किया गया था। बाकी सत्रह वर्षों तक देखिए लिखी गई थी। अड़तीसवें का क्वेश्चन में देखिए इसमें पूछा गया था कि अहमद अहमदनगर ने किसके नेतृत्व में मुगलों का सबसे कड़ा प्रतिरोध किया था? तो किसके थे? तो मलिक अंबर के इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उनतालीस में देखिए पूछा गया था कि भारतीय शास्त्रीय संगीत पर सर्वाधिक पुस्तकें किस मुगल शासक के समय में लिखी गई थी? तो देखिए औरंगज़ेब इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चालीस में पूछा गया था कि हिंद महासागर में पुर्तगाली एकाधिकार कब तक बना रहा? तो कब तक बना रखा था? तो उन्नीस सौ पचानवे में इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इकतालीस में देखिए निम्न में से किस मुगल बादशाह का जन्म लाहौर में हुआ था? तो लाहौर में किसका जन्म हुआ था? तो शाहजहां का जन्म जो है वो लाहौर पाकिस्तान में हुआ था। बयालीस में तो the central structure of Mughal empire पुस्तक का लेखक कौन था? तो इब्न हसन देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तिरालीस में पूछा गया है कि शेरशाह का दादा इब्राहिम सूर एक क्या था? तो घोड़ों का एक व्यापारी था। चवालीसवां क्वेश्चन है देखिए कि निम्न में किसने हसन सूर को सहसराम तथा ख्वासपुर टांडा के इक्वा में नियुक्ति किया? तो किसने किया था कि अहमद खां सारंग खानी ने देखिए नियुक्त किया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। पैंतालीस में देखिए शेरशाह के समय मारवाड़ का जो शासक कौन था? तो मारवाड़ का जो शासक था वो कौन था? तो माल देव इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। छियालीस में पूछा गया था शेरशाह के शासनकाल में मुफिया विभाग का अध्यक्ष जो है कौन था? तो कौन था इसका अध्यक्ष? तो इसका आंसर हो जाएगा बरीदे मुबाबिल। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा मुँह मलिक। सैंतालीस में देखे सिकंदर था, तो सिकंदर कौन था? तो एक सैन्य अधिकारी था सिकंदर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अड़तालीस में पूछा गया है कि सासाराम साहब जो वर्तमान में देखिए बिहार के नाम से जाना जाता है, बिहार में शेरशाह का मकबरा किस जिले में स्थित है? तो आप सभी जानते हैं रोहतासगढ़ में देखिए इनका मकबरा स्थित है। उनचासवें में क्वेश्चन में पूछा गया था शेरशाह के उत्तराधिकारियों का सही क्रम क्या है? तो सही क्रम हमें बताना था तीन है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। पहले दो आएगा, उसके बाद तीन, इसके बाद वन आएगा। पचासवें में क्वेश्चन कहता है हेमू कहाँ का निवासी था? तो हेमू जो है रेवाड़ी का देखिए निवासी था। इक्यानवे में पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा नगर मुगल काल में सिराज हिंद के नाम से जाना जाता था? तो जौनपुर देखिए सिराज हिंद के नाम से जाना जाता था। बानवे में पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छठवां राजपूतों द्वारा शासित था? तो कौन सा? तो आमेर इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तिरपन में पूछा गया किस शासक के प्रशासन तंत्र में करोड़ी शब्द का प्रयोग भू राजस्व विभाग में एक अधिकारी के रूप में किया जाता था। तो अकबर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चौवन में पूछा गया कि अकबर की माँ हमीदा बानो को कहाँ दफनाया गया था? तो कहाँ पर दफनाया गया था कि हुमायूं के अकबरे में, देखिए दिल्ली में देखिए दफनाया गया था, हुमायूं के अकबरे में दिल्ली में ही। पचपन में देखिए, पचपन में पूछा गया था शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होने वाला है वो होने वाला है देखिए अजमेर, यानी सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। छप्पनवे में देखिए सफीनत उल ओलिया का लेखक कौन था? तो कौन था? तो दारा शिकोह देखिए इसके लेखक थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्तावन में देखिए मराठों को उमरा वर्ग में सम्मिलित करने वाला प्रमुख मुस्लिम सम्राट कौन था? तो कौन था? तो जहांगीर देखिए प्रथम देखिए मुस्लिम सम्राट थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अट्ठावन में मिर्जा राजा की मुगल पदवी किसने दी गई थी? तो किसके द्वारा दी गई थी? जय सिंह के द्वारा देखिए यहाँ पर दी गई थी। अट्ठावन का डी आंसर इसका सही आंसर हो जाएगा। 59 में देखिए पूछा गया था कि भू राजस्व की जब्ती प्रणाली अकबर के समय में कहाँ प्रचलित नहीं थी? तो कहाँ पर प्रचलित नहीं थी? तो काबुल में देखे किसी तरह की भूमि को देखे कब्जाया नहीं जाता था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। साठवें में बात करें तो इसमें लिखा है कि भारतीय इतिहास के मध्यकाल के दौरान एकमात्र हिंदू था जिसने दिल्ली की गद्दी पर अधिकार किया था। तो कौन सा? तो हेमू इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 61 में पूछा गया कि निम्न किस राज्य को अकबर ने अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया था? तो किसको नहीं? तो मेवाड़ को नहीं मिलाया था। बाकी आपका कश्मीर, बलूचिस्तान और कांधार को देखिए मिला लिया था, बाकी मेवाड़ को वो नहीं मिला पाए थे। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। बासठ में देखिए महाराणा प्रताप कब मेवाड़ की गद्दी पर उत्तराधिकारी बने? तो पंद्रह सौ बहत्तर देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सिक्सटी थ्री में देखिए जगत गोसाई की किसकी पुत्री थी? तो जगत गोसाई जो है वो किसकी पुत्री थी? तो, तो ये पुत्री थी मोटा राधा उदय सिंह की पुत्री थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। सिक्सटी फोर में पूछा गया कि अकबर के विजय का सही तिथि क्रम का लगाए, तो सही क्रम देखिए इसका लगाना है, तो डी देखिए इसका सबसे उपयुक्त आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं फ्रेंड्स। देखिए वीडियो को यदि अभी तक आपने देखिए लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देगा, तो हमारे YouTube channel Examरूम को आप सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि अभी देखिए टूरिज्म इन इंडिया का जो question paper था उसको मैंने अपलोड कर दिया। ये मैं सेकंड वीडियो बना रहा हूँ सेकंड पेपर की। बाकी जो रेस्ट आपके पेपर बचे हैं उनके भी question paper का जो वीडियो है बहुत ही जल्द देखिए आपके एग्जाम से पहले अपलोड कर दूंगा, ताकि आपको काफ़ी हेल्प मिल सके और आपको ये भी पता चल जाए कि किस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनका पैटर्न देखिए किस तरह का होता है, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सके और आसानी से आप पास हो सके। पैंसठवें क्वेश्चन में देखिए इसमें लिखा है निम्न में से किस मुगल बादशाह की जो मृत्यु है पेचिस में होती है? तो किसकी होती है? तो अकबर में देखिए होती है पेचिस में इसकी मृत्यु। छियासठवें में देखिए कि गोंडवाना पर रानी दुर्गावती के विरुद्ध आक्रमण हेतु अकबर द्वारा किसे नियुक्त किया गया? तो किसको नियुक्त किया गया था? तो आसफ खां को देखिए यहाँ पर नियुक्त किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा। सिक्सटी सेवन में पूछा गया था कि अकबर को इस्लाम धर्म का सर्वोच्च अधिकारी घोषित करने वाला खुतबा का पाठ जिसे हम मसौदा के नाम से भी जानते हैं किसने तैयार किया था? तो इसका सही आंसर आ जाएगा फौजी ने देखिए तैयार किया था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। 68 में देखिए कि निम्न में से किस इतिहासकार ने दीन इलाही को अकबर का मूर्खता का स्मारक न कि उसकी बुद्धिमत्ता का वर्णन किया? तो किसने किया था देखिए इसका, तो वी ए स्मिथ ने देखिए आपको अकबर का जो दीन इलाही है उसको मूर्खता का स्मारक न कहने के बजाय बुद्धिमत्ता का वर्णन इसमें किया गया था। 69 में देखिए जहांगीर, इसमें पूछा गया था कि जहांगीर शाह पर अबुल फजल की हत्या कब की गई थी? तो जहांगीर के साथ, जहांगीर के साथ, जहांगीर की शाह पर अबुल फजल की मृत्यु कब की गई थी? तो 1602 इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 70 में देखिए राजा बीरबल किसके विरुद्ध युद्ध करते हुए मारे गए थे? किसके विरुद्ध युद्ध करते हुए? तो ये आपके मारे गए थे यूसुफ जई के विरुद्ध जब इनका युद्ध हुआ था तो उस समय इनकी हत्या हो गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 71 में देखिए गणपति कहाँ के शासक थे? तो आपके गजपति जो है वो कहाँ के शासक थे? तो शासक थे आपके उड़ीसा के। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होने वाला है। बासठ में पूछा गया था कि किस जाट नेता ने औरंगजेब के शासनकाल में विद्रोह किया और मुगल अधिकारी अब्दुल नबी की हत्या कर दी थी? तो किसने की थी? तो गोकुल ने देखिए इसकी हत्या कर दी थी। 73 के में पढ़ते हैं तो सिखों के नवे गुरु कौन थे? देखिए नवे गुरु इसमें पूछा गया था, तो नवे गुरु के रूप में अगर बात करें तो गुरु तेग बहादुर इनके नवे गुरु थे। हो सकता है कि इस बार जो ये भी पूछ लिया जाए कि सिखों के प्रथम गुरु कौन थे या फिर अंतिम गुरु कौन थे, तो इस पर भी आप ध्यान दीजिएगा। 74 में देखिए ये इस तरह का मिलान वाला क्वेश्चन है आपका, निम्न सुमिलन कीजिए, तो इसमें देखिए बी आंसर इसका सही हो जाएगा। इसका एक बार आप अच्छे से सम्मिलन कर लीजिएगा। प्लस देखिए इनका नाम भी आप याद कर लीजिएगा, हो सकता है न एक को आगे आने वाले एग्जाम में इसी में से क्वेश्चन एक क्वेश्चन उठाकर आपको दे दिया जाए। 75 में देखिए पूछा गया था कि बुंदेलों के ओरछा राज्य का संस्थापक कौन था? तो इसका जो ओरछा राज्य का संस्थापक था रुद्र प्रताप सिंह थे। 76 में देखिए शिवाजी किसके पुत्र थे? तो जीजा बाई के देखिए आपके पुत्र थे आपके शिवाजी। 77 में देखिए पूछा गया था कि शिवाजी का प्रशासन में आठ मंत्री सहायता करते थे जिन्हें अष्टप्रधान कहा जाता था। सुमत या दबीर कौन थे? तो ये कौन थे देखिए, तो विदेशी मंत्री थे। देखिए आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि किसके शासनकाल में आठ मंत्री सहायता करते हैं जिन्हें अष्ट प्रधान के नाम से जाना जाता था, तो शिवाजी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो घुमा फिरा के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, कोई नए क्वेश्चन इस तरह से नहीं क्रिएट कर दिए जाते हैं। इसी तरह के आसपास इर्द गिर्द घूमते हुए क्वेश्चन देखिए, यदि आप ध्यान से सौ क्वेश्चन की तैयारी कर लेंगे तो आप आराम से पासिंग मार्क्स ले आएंगे। सेवेंटी एट में पूछा गया था शिवाजी अपने प्रभाव वाले क्षेत्रों से चौथ और सरदेशमुखी वसूलते थे, सरदेशमुखी की दर क्या थी? तो दर पूछी गई तो देखिए आय का एक बड़े दसवां भाग वो लिया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में सेवेंटी नाइन में पूछा गया था हल्दीघाटी के युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में लड़ा गया, हल्दीघाटी किस जिले में स्थित है? तो कौन से जिले में? तो राजसमंद यहाँ पर इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी। अस्सी में देखिए राणा प्रताप की मृत्यु कब हुई थी? तो पंद्रह सौ सत्तानवे, सी आंसर इसका देखिए सही होने वाला है। और एट्टी वन में देखिए निम्न में से तबकात बाबरी का लेखक कौन था? तो कौन थे? तो शेख जैनुद्दीन देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 82 में देखिए बाबर ने अपनी आत्मकथा लिखी, तो किसमें लिखी? तो तुर्की भाषा में देखिए इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी लिखी थी, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। 83 में पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी कृति खाविंद मीर की नहीं है? तो कौन सी नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी वाली नहीं है, बाकी ए बी सी ए तीनों जो है आपका, ये आपका खाविंद की देखिए मीर की देखिए कृति है। बाकी डी ऑप्शन इस क्वेश्चन के अनुसार डी आंसर इसका सही हो जाएगा। 84 में देखिए कि निम्न में से किसने बाबर व हुमायूं का विवरण लिखने के बाद मुगल बदन बेगम को प्रेरित किया था? तो गुलबदन बेगम को देखिए प्रेरित किया था वो आप किया था आपका अकबर ने, तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। 85 में देखें अब्बास खां सरवानी ने अपनी कृति तारीख शेरशाह को पूरा किया, तो कब पूरा किया था? तो पंद्रह सौ उनासी यानी कि one five one five seven nine में देखिए पूरा किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 86 में देखिए इसमें भी देखिए आपके लेखक दिए गए हैं और आपकी पुस्तक दी गई है, तो इसका मिलान हमें करना था, तो उसके अनुसार देखिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इन्हें आप एक बार मिला करना, इन्हें आप याद कर लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन देखिए आपसे पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में तरफ चलते हैं, देखिए एट्टी सेवन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा गया था कुतुबुल निगार खानम माती, तो किसकी थी? तो बाबर की देखिए माती, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 88 में देखिए बाबर ने बादशाह की उपाधि धारण की, तो कब धारण की गई थी? तो 1507 ईस्वी में देखिए धारण की थी, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। 89 में देखिए निम्नलिखित में से कौन पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित हुआ था? तो कौन पराजित हुआ था? तो महमूद लोदी देखिए पराजित हुए थे। नब्बे में देखें कि निम्न में से किसने बाबर नाम नामना का जो अनुवाद है वो मूल तुर्की भाषा से अंग्रेजी में किया था? तो श्रीमती बेवरिज इसका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। 91 में देखें प्रांतीय दीवान किसके द्वारा चुना जाता था? तो किसके द्वारा? तो दीवान आला के द्वारा ही देखे प्रांतीय दीवान को चुना या फिर नियुक्त किया जाता था। 92 में देखें मुगल काल में उमरा वर्ग में हिंदू तत्व मुख्य रूप से किस वर्ग से लाए जाते थे? तो राजपूत वर्ग से देखे ये लाए जाते थे। और 93 में देखे उड़ीसा का कौन सा शासक था? तो वैष्णु वैष्णु संत चैतन्य से अपने संबंध के लिए प्रसिद्ध था, तो प्रताप रुद्र गजपति देखिए इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर बी। 94 में देखे मध्यकालीन असम के सबसे महान धर्म सुधारक थे, तो मध्यकालीन देखिए असम में देखिए सबसे महान धर्म सुधारक कौन थे? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी शंकर देव। और 95 में देखिए पूछा कहते हैं गुरु नानक किसके विश्वास नहीं करते थे? तो आपको किसमें देखिए विश्वास नहीं थे? पुनर्जन्म के सिद्धांत पर देखिए गुरु नानक जी बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते थे। बाकी कर्मवाद, आत्मा और आपका परम सत्य पर ये देखिए आपका विश्वास करते थे। तो 96 में देखिए इसमें पूछा गया था चैतन्य कब पैदा हुआ थे? तो चौदह सौ छियासी में देखिए चैतन्य का जन्म हुआ था। 97 में पूछा गया था कौन रामानंद का शिष्य नहीं था? तो दादू इसका सही आंसर होने वाला है बी। बाकी देखिए आपका ए, सी और डी जो है वो आपका रामानंद के शिष्य थे। अब देखिए इसमें पूछा गया कि नहीं था, आप हो सकता है नेक्स्ट आने वाले पेपर में आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि रामानंद का शिष्य कौन था, तो ए, सी और डी इन्हीं के नाम जो है आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। 98 में देखिए पूछा गया था, ये भी देखिए इसमें आपसे पूछा गया है संत और वो किस राज्य से देखिए बिलोंग करते थे। तो इनको भी देखिए इस तरह के क्वेश्चन को ना, देखिए क्वेश्चन ये एक है, लेकिन आप इसी तैयारी करेंगे तो आप पांच क्वेश्चन ये देखिए तैयारी कर रहे हैं। हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि तुकाराम जो है किस राज्य से बिलोंग करते थे, वो कहाँ के निवासी थे, है ना। तो चार तो ये हैं ही, और एक आंसर आपने तो, तो चार पांच क्वेश्चन की तैयारी तो आपको इस तरह से देखिए हो जाएगी। 99 में पूछा गया था कि विठोबा मंदिर कहाँ स्थित है, तो कहाँ पर थे, तो पंड पंढरपुर में देखिए इसका डी आंसर जो है इसका सही हो जाएगा। सो हुआ देखिए इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछ पूछा गया था शुद्ध द्वैतवाद दर्शन का उपदेश किसने दिया था, तो वल्लभाचार्य देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए सौ के सौ क्वेश्चन देखिए इस वीडियो में हमने कवर कर लिए। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दिए गए सोल्व किया गया question paper आपको काफ़ी अच्छा हुआ, अच्छा लगा होगा। देखिए सौ के सौ क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए। इस तरह के देखिए इर्द गिर्द क्वेश्चन ये आपसे देखिए पूछे जाते हैं। इस पेपर को आप थोड़ा सा अच्छे से तैयार करके जाएगा कि इसमें जो क्वेश्चन का लेवल है ना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। बाकी इससे पहले मैंने आपका पेपर जो टूरिज्म इन इंडिया का जो सौ के सौ क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे तो उसका पेपर भी मैंने वीडियो में अपने youtube channel Examरूम पर अपलोड कर दिया, उन वीडियो को आप अच्छे से देख लीजिएगा। बाकी आगे आगे जो आपके पेपर जो आपके रह रहे हैं तो उनके वीडियो में बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा। तो वीडियो को लाइक तथा अपने दोस्तों और सहपाठियों के साथ इस वीडियो को देख शेयर जरूर कर देगा ताकि उन्हें भी काफ़ी हेल्प मिल सके दोस्तों। तो इसलिए चलते हैं, जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।